फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। ये CLASS-9 NCERT का CHAPTER-1 का लास्ट एक्सरसाइज है 1.6। तो आइए देखते हैं कि 1.6 में क्या क्वेश्चन है। फर्स्ट है आपका फाइंड, उसका फर्स्ट पार्ट है 64 होल नंबर, उसके पावर है वन अपॉन टू। अब देखिए क्या दिया है आपको, पावर में वन अपॉन टू दिया है, तो आपको 64 को देखना है कि किसका पावर होता है। तो 64 किसका पावर होता है, 8 का पावर होता है, यानी 8 के पावर हम लोग 2 लिख सकते हैं 64 को, और उसके भी पावर क्या है, वन अपॉन टू। तो देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है, अगर किसी भी नंबर के पावर पे पावर है, यानी ए के पावर एम है उसके पावर एन है, तो हम लोग क्या कर देते हैं, नंबर लिख के और पावर पावर को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसी तरह 8 को लिख के पावर पावर को मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो two into one upon two, ये देखिए टू टू कैंसिल हो जाएगा, 8 के पावर 1 बचेगा। 8 के पावर 1 का मतलब आपका 8 आंसर है। सेकेंड क्वेश्चन है आपका 32 के पावर वन अपॉन फाइव। अब देखिए हम लोग 32 को ऐसा किसके पावर लिखें कि नीचे आपका वो 5 आए, तो आप इसको लिख सकते हैं 2 के पावर 5। 2 के पावर 5 की वैल्यू क्या होती है, 32 होती है, और के power one upon five. Same वही फॉर्मूला है, ए के पावर एम के पावर एन का फॉर्मूला होता है ए एम इंटू एन। तो 2 के पावर 5 के power one upon five, two के पावर 5 मल्टीप्लाई करिए वन अपॉन फाइव का, फाइव फाइव कैंसिल हो जाएगा, आपका बचेगा 2 के पावर 1, यानी आंसर आपका आ जाएगा 2। थर्ड क्वेश्चन है आपका one twenty five whole one twenty five के पावर वन अपॉन थ्री। अब देखिए 125 को हम लोग किसका पावर लिख सकते हैं, 5 के पावर 3। 5 के पावर 3 का मतलब 5 के power 3 into one upon three, three three cancel हो जाएगा, आपका बचेगा आंसर 5। इसका सेकंड क्वेश्चन है फाइंड 9 के पावर थ्री अपॉन टू। अब देखिए 9 को हम लोग किसका पावर लिख सकते हैं, 3 का पावर, 3 के पावर 2 के power three upon two. Same वही फॉर्मूला है, three two into power power क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो two into three upon two, two two cancel हो जाएगा, 3 के पावर 3 बचेगा। 3 के पावर 3 का मतलब है three into three into three यानी 27। इसका सेकंड क्वेश्चन है आपका 32 के power two upon five. Thirty two same जैसा फर्स्ट क्वेश्चन था, हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, टू अपॉन फाइव लिख सकते हैं, टू के पावर 5 लिख सकते हैं, सॉरी। तो पावर पावर को क्या करेंगे, multiply, two five into two upon five, five five cancel हो जाएगा, बचेगा 2 के पावर 2। 2 के पावर 2 का मतलब है टू इंटू टू यानी 4। थर्ड क्वेश्चन है आपका 16 के power three upon four. Sixteen को आप क्या लिख सकते हैं, 2 के पावर 4 लिख सकते हैं, और पावर पावर को मल्टीप्लाई करेंगे, 2 के power 4 into three upon four, four four cancel हो जाएगा, बचेगा 2 के पावर 3, यानी 2 के पावर 3 का मतलब two into two into two eight. Four question है आपका 125 के power minus one upon three. अब देखिए क्या इसका फॉर्मूला होता है, ए के पावर अगर किसी भी पावर माइनस एम लगा है तो माइनस में है उसका पावर, तो क्या करेंगे, उसको पॉजिटिव करने के लिए रेसिप्रोकल कर देते हैं। तो क्या हो जाएगा? वन अपॉन एट के पावर एम, यानी इसको क्या करिए? रेसिप्रोकल करिए। One upon one twenty five के पावर वन अपॉन थ्री। अब हम लोग वन ट्वेंटी फाइव को कैसा लिख सकते हैं? फाइव के पावर थ्री लिख सकते हैं। इसका मतलब पावर पावर को मल्टीप्लाई करना है। वन अपॉन फाइव के power three into one upon three, three three cancel हो गया, बचा वन अपॉन फाइव। ये हमारा थर्ड और लास्ट क्वेश्चन है वन पॉइंट सिक्स का, जिसमें हमें क्या करना है? सिंप्लीफाई करना है। देखिए टू के power two upon three dot two के पावर वन अपॉन फाइव, इस डॉट का मतलब होता है मल्टीप्लाई। देखिए बेस अगर सेम रहता है तो पावर को हम लोग क्या करते हैं? प्लस करते हैं। जैसे देखिए ए के पावर एम इंटू ए के power N is equal to A M plus N. तो हम लोग यहाँ क्या करेंगे? पावर प्लस करेंगे। टू के power two upon three plus one upon five, two को कॉमन ले लेंगे, एलसीएम लेके प्लस करेंगे तो थ्री और फाइव का एलसीएम आएगा फिफ्टीन, थ्री के टेबल में फिफ्टीन फाइव बार में फाइव टू जा टेन, फाइव के टेबल में फिफ्टीन थ्री बार में थ्री वन जा थ्री, टेन और थ्री कितना आ जाएगा? थर्टीन अपॉन फिफ्टीन, यानी आपका आंसर हो गया टू होल टू के power thirteen upon fifteen. Second question है आपका वन अपॉन थ्री के पावर थ्री के पावर सेवन। अब देखिए जब भी किसी नंबर पे पावर पे पावर रहता है तो पावर पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है। इसका क्या मतलब है? वन के पावर भी सेवन है और आपका थ्री के पावर थ्री के पावर भी सेवन है, तो ये क्या हो जाएगा? नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा। वन के पावर सेवन तो वैल्यू वन आएगी और नीचे क्या हो जाएगा? थ्री के पावर थ्री इंटू सेवन यानी थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। आपका आंसर हो जाएगा वन अपॉन थ्री के पावर ट्वेंटी वन। अगर देखिए आपको इसको न्यूमरेटर में शिफ्ट करना है तो आपको पावर को माइनस में करना होगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा थ्री के पावर माइनस ट्वेंटी वन। आप ये भी लिख सकते हैं और आप ये भी लिख सकते हैं, दोनों आपका राइट है। इसका थर्ड क्वेश्चन है इलेवन के power one upon two divided by eleven के पावर वन अपॉन फोर। देखिए इसका फॉर्मूला होता है ए के power M divided by A के पावर एन। ए कॉमन है तो ए को कॉमन ले लीजिए और दोनों पावर को क्या करेंगे आपस में माइनस, तो ये क्या हो जाएगा इलेवन को कॉमन ले लीजिए, one upon two minus one upon four, LCM लेके माइनस करेंगे, एलसीएम आएगा फोर, टू के टेबल में फोर टू बार में टू वन जा टू माइनस फोर के टेबल में फोर वन बार में वन वन जा वन, टू में से वन गया वन, वन अपॉन फोर, आपका आंसर हो गया इलेवन के power one upon four answer. Fourth question है सेवन के power one upon two multiply eight के पावर वन अपॉन टू। अब देखिए इसका फॉर्मूला है ए के पावर एम बी के power M is equal to A into B के पावर एम। देखिए जब भी पावर क्या होता है कॉमन होता है तो हम लोग क्या करते हैं जो नंबर होता है उसको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं और पावर को क्या करेंगे कॉमन ले लेंगे। तो ये आपका आंसर हो जाएगा सेवन इंटू एट के पावर वन अपॉन टू और सेवन एट जा कितना होता है फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स के पावर वन अपॉन टू, ये आपका हो गया आंसर। होप आपको समझ में आया होगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। Please like subscribe and share my channel. PDF के लिए नोट्स, पीडीएफ नोट्स के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक, मेरा जीमेल दिया हुआ है, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए। Thank you so much.